हेलो बच्चों, don't fear, Diya sir is here. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के आपके अपने YouTube channel super concept classes में। सात और आठ फरवरी को आप लोगों का English कोर का एग्जाम होने वाला है और अभी आप लोग इंग्लिश को लेकर बहुत ही ज्यादा डर रहे हैं, तो आपको बिल्कुल भी नहीं डरना है, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं Class 12 English Core 2024 का क्वेश्चन पेपर। आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं ये हमारा English Core 2024 का क्वेश्चन पेपर है। जो भी क्वेश्चन आएगा यहीं से आएगा। मैं आपको हर एक चीज बताऊंगा और यहां पर मैं आपको इतने सिंपल तरीके से बताऊंगा कि अभी गर्मा गर्म आपको हर एक चीज याद हो जाएगा, सब आपके दिल में, दिमाग में, खोपड़ी में सब घुस जाएगा, टेंशन आपको नहीं लेना है। देखिए आपका जो English कोर है ना, English कोर, English कोर में आपका जो पोएट्री सेक्शन है, जो आपका पोएट्री सेक्शन है, ठीक है, पोएट्री सेक्शन से कोई सा भी क्वेश्चन पूछा जाए आप आंसर लिख दोगे। तो अभी जो हम लोग डिस्कस करेंगे English कोर का जो पोएट्री सेक्शन होता है, पोएट्री सेक्शन को हम लोग डिस्कस करेंगे। यानी पोएट्री सेक्शन में जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एक क्वेश्चन को देखेंगे और बहुत ही सिंपल तरीके से, इजी तरीके से, एकदम बहुत ही आसान भाषा में समझेंगे। एक ही बार में आपके दिल में और खोपड़िया में घुस जाएगा। तो चलो शुरू करते हैं, देखते हैं। अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जितना हो सके इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा। तो चलो बच्चा पार्टी स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। देखो हमारे पास यहाँ जो पहला जो क्वेश्चन है, देखो पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन हमारा ऐसे पूछा जाए या फिर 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 ऐसे पूछा जाए, कैसे भी पूछा जाए सबका मतलब एक ही होता है और इसका आंसर हमारा एक ही होगा। और इतना आसान और सिंपल सा आंसर होगा कि अभी आपको एकदम मजा आ जाएगा। देखो क्वेश्चन यहां पर क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि why do the rural people make road side stand. जो रूरल पीपुल है, जो गांव के जो लोग हैं ना, वे लोग रोड साइड स्टैंड क्यों बनाते हैं, वे लोग रोड साइड स्टैंड क्यों बनाते हैं, ये आपको यहां पर बताना है। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जो गांव के लोग हैं वे लोग रोड साइड स्टैंड क्यों बनाते हैं। ये क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है कि why have the villagers put up the road side stand, या फिर ये ऐसे पूछा जा सकता है कि who stops near road side stand, why do they stop there, या फिर what did the road side stand play for, या फिर why is the stands existence described as pathetic. तो ऐसे पूछा जाए, ऐसे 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 या फिर ऐसे, सबका मतलब एक ही हुआ। मतलब यहां पर कहने का तात्पर्य सबका यही है कि जो गांव के जो लोग हैं वो लोग रोड साइड स्टैंड क्यों बनाते हैं, क्यों बनाते हैं। तो देखो इसका आंसर क्या होगा।
इसका आंसर होगा कि the poor villagers put up a small small shop at the road side stand hoping some car owners, यानी कि जो सिटी पीपुल है, will stop there and buy some things so that they can earn some city money to make their lives better. मतलब यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो गांव के जो लोग हैं, ये जो पुअर जो विलेजर्स है, ये लोग क्या करते हैं, रोड साइड स्टैंड में अपने दुकान को खोलते हैं। क्या है, अपने छोटे छोटे दुकानों को खोलते हैं। किस आशा में खोलते हैं? इसी आशा में खोलते हैं कि जो कार के जो लोग हैं, मतलब कार से जो लोग आ रहे हैं, कार ओनर्स जो है, देखो जो कार ओनर्स है, यानी कि जो सिटी पीपुल है, जो शहरी लोग हैं, वे जैसे ही हमारे इस दुकान से गुजरेंगे, यहां पर रुकेंगे और हमारे दुकान से कुछ सामान खरीदेंगे, जिससे हमें क्या होगा, कुछ हमें पैसा मिलेगा और इस पैसा से हम लोग अपने जीवन को और अच्छा बना सकते हैं और बेटर बना सकते हैं। But their expectation are never fulfilled. But ये जो सोचते हैं ये उन लोगों का कभी भी पूरा नहीं होता है, क्योंकि शहरी लोग वहां पर रुकते नहीं है, सामान खरीदने के लिए नहीं रुकते हैं। अगर रुकते भी है तो कुछ अलग अलग चीज पूछने के लिए इन लोग रुकते हैं। The rich people of city are greedy and miserly. मतलब इन लोग भाई बहुत ही लालची है, जो शहरी लोग है बहुत ही लालची है। They are quite indifferent to the miserable life of the villagers. इन लोगों ने कभी भी गरीब लोगों के लाइफ को नहीं समझा, माने इनके प्रति इन, भाई एकदम न्यूट्रल है, समझना ही नहीं है इनको, ठीक है। आगे देखो, सम कार ओनर्स या फिर city people will stop there. कुछ जो कार के जो मालिक है, कुछ कार ओनर्स जो भी सिटी लोग मतलब पीपुल है, कोई कोई मतलब यहाँ पर रुकते हैं, कुछ कुछ लोग रुकते हैं। It will be to ask for direction, कोई भी डायरेक्शन पूछने के लिए रुक-, रुकते हैं, कोई यूटर्न लेने के लिए रुकते हैं, कोई मतलब कुछ बस ऐसे ही कुछ प्राइस वगैरह पूछने के लिए रुकते हैं, कोई यहाँ पर गैस का जो सेल हो रहा है उसके बारे में यहाँ पूछते हैं। मतलब यहाँ पर मतलब कोई भी मतलब ऐसा आदमी नहीं है जो कुछ सामान खरीदने के लिए रुके हुए वहां पे, बस ये सब चीज करने के लिए रुकते थे। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का आंसर। देख लो कितना सिंपल और कितना इजी है। और भाई यहाँ पर एक नहीं, आप इतने सारे क्वेश्चंस का जो आंसर है बस आप इतने में बोल दोगे, आप इतने में बोल दोगे तो कितना सिंपल है, कितना आसान है, कितना इजी है, आप देख सकते हो। मजा आ गया, चलो बहुत ही अच्छी बात है। आगे देखो आगे क्या है, आगे है अगला क्वेश्चन क्या है कि what is the childish longing that the poet refers to why is when. यहां पर देखो चाइल्डिश लॉन्गिंग माने होता है बचकानी लालसा, मतलब बच्चा वाला जो लालसा है, ठीक है। तो ये किस चीज को रिफर कर रहा है, किसके लिए, किसको यहां पर चाइल्डिश लॉन्गिंग बोला गया है और ये व्यर्थ क्यों है, ये कोई काम का नहीं है। मतलब यहां पर बोला क्या गया, देखो जो यहां पर जो रोड साइड स्टैंड में जो गरीब लोग हैं जिन्होंने अपने दुकान को खोल के रखा है भाई, उन लोग एक आशा में है कि सारे लोग आएंगे हमारे दुकान से कोई सामान खरीदेंगे, लेकिन ऐसा हो ही नहीं रहा है, कोई सामान खरीद ही नहीं रहा है। देखो क्या है The poet says that the poor farmer who set up their shops to the road side refers to childish longing. Childish longing यहाँ पर कौन है? तो जो पुअर फार्मर है, जिन्होंने अपना दुकान रोड साइड स्टैंड पे खोल के रखा है, वही लोगों को यहाँ पर चाइल्डिश लॉन्गिंग रिफर किया गया है, माने उन्हीं के लिए यहाँ पर चाइल्डिश लॉन्गिंग बोला गया है। They always keep waiting for the customer, ये हमेशा कस्टमर का वेट करते हैं। और to hear the sound car stopping by them to buy some things और to even ask prices of their goods, but all their waiting patience and efforts go in vain. बात यहां पर क्या बोला जा रहा है, ये लोग कस्टमर्स की वेट में रहते हैं। जैसे कोई गाड़ी का हॉर्न का आवाज इनको सुनाई देता है तो उनको लगता है कि नहीं भाई अब तो कोई सामान हम लोगों से खरीदेंगे, बट कुछ नहीं होता है। इनका जो वेटिंग है, प्रतीक्षा है, जो पेशेंस है, जो इफर्ट्स है, ये सब क्या है, व्यर्थ है। सब क्या है, व्यर्थ है, कोई काम का नहीं है, कोई काम का नहीं है, सब क्या है, बेकार है। तो ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा प्यारा सा सुंदर सा आंसर। आगे आ जाओ, आगे देखो अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन दिख रहा है आपको, what is the message of a thing of beauty. Thing of beauty जो चैप्टर है, इस चैप्टर का मैसेज क्या है, या फिर how is a thing of beauty a joy forever. A thing of beauty क्या है, जॉय फॉर एवर है। मतलब जो थिंग ऑफ ब्यूटी जो है, मतलब जो भी मतलब ब्यूटी का जो सामान है, इससे हमें क्या है, हमेशा आनंद मिलता है। हाउ, कैसे। या फिर देखो ये जो क्वेश्चन है ये ऐसे भी पूछा जा सकता है कि राइट सेंट्रल आइडिया, अगर सेंट्रल आइडिया अगर लिखने के लिए बोला जाता, write central idea, write central idea of a thing of beauty, तब भी आप यही चीज को लिखोगे, तब भी आप यही चीज को लिखोगे, तब भी आप यही चीज को लिखोगे। What is the message of a thing of beauty, तब भी यही लिखना है। How is a thing of beauty a joy forever, तब भी यही लिखना है। Write central idea of a thing of beauty, तब भी आपको यही लिखना है। बात समझ में आ रहा है? तो देखो यहाँ पर जो चैप्टर, इस चैप्टर का क्या मैसेज है, क्या ये चैप्टर हमें बता रहे हैं, इस चीज को देखो। देखो इसका आंसर क्या होगा। The poem a thing of beauty gives a message that beauty is a joy forever. Beauty क्या है, हमेशा के लिए भाई, ब्यूटी से हमें क्या है, हमेशा के लिए आनंद ही मिलता है। A thing of beauty joy forever because its beauty never ends. ये हमेशा हमें आनंद देते हैं क्योंकि इनका जो ब्यूटी ये कभी भी समाप्त नहीं होगा। Beauty has the power to remove darkness and negativity and helps us survive. जो ब्यूटी है इसमें क्या पावर है भाई, तो इसमें जो डार्कनेस है, जो अंधेरा है, इसको दूर करने का ताकत है, जो नेगेटिविटी है इसको दूर करने का ताकत है, और इससे हम लोग सर्वाइव कर सकते हैं, जी सकते हैं। ये हमें जीने का मतलब ये हमारे जीने का समझो एक साधन है, सर्वाइव करने का एक तरीका है।
A thing of beauty gives us encouragement to go forward and work hard. ये जो ये जो थिंग ऑफ ब्यूटी है ना, ये हमें साहस देते हैं किसी भी काम को करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए, हार्डवर्क करने के लिए। Our earth is full of innumerable beautiful things. हमारा पृथ्वी एकदम कई तरीके से थिंग ऑफ ब्यूटी मतलब सुंदरता से भरे हुए हैं। A thing of beauty moves away the sadness and disappointments of our life. ये जो थिंग ऑफ ब्यूटी है, ये जो उदासी है, इसको दूर करते हैं, ये जो निराशा है, इसको दूर करते हैं। The mighty deeds are also a thing of beauty because they had done their best for the society. जो माइटी डेड्स है, ये भी हमारा एक थिंग ऑफ ब्यूटी है, क्योंकि ये ये क्या करते हैं, ये अपने सोसाइटी के लिए बेस्ट करते हैं। All the beautiful things are like an endless fountain sent by God. जितने भी यहाँ पर थिंग ऑफ ब्यूटी है, जो भी सुंदरता का जो चीज है, जैसे कि एंडलेस फाउंटेन का भी बात कर लो आप, तो ये सब चीज किसने मतलब दिया है, किसने भेजा है, तो भगवान ने भेजा है, सेंट बाय गॉड। कोई दिक्कत नहीं है। ये हो गया इस क्वेश्चन का आंसर। देखो कितना सिंपल है भाई, कितना सिंपल है, आप देख सकते हो। इसको आप लोग लिखना। आगे चले, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखो। How does a thing of beauty keep a bower quiet for us? क्या होगा इसका आंसर देखो। In the poem the thing of beauty by John Keats, the poet क्या है, mentions that a thing of beauty is an endless joy and never ends. अभी मैंने आपको बताया भाई, जो थिंग ऑफ ब्यूटी क्या है, ये हमको हमेशा क्या करते हैं, यहाँ से हमको हमेशा खुशी ही मिलता है, ठीक है, और ऐसा खुशी जो कभी खत्म नहीं होगा, और ऐसा ब्यूटी जो कभी खत्म नहीं होगा, इसलिए यहां से हमें हमेशा क्या होता है, आनंद ही मिलता है। Keep a keep a bower quiet for us, ये किस चीज को रिफर कर रहा है? Here in the poet refers to that beauty performance like a shade of the tree, मतलब पेड़ का जो छाया होता है, पेड़ का जो छाया होता है। आप देखना भाई, अगर जैसे मान चलो, अगर मैं विशेष करके गर्मी के दिन का बात करूं, तो आप पेड़ के छाया के नीचे जैसे आप बैठोगे तो इतना अच्छा, अगर मान चलो अगर हवा मिल गया तो फिर आप यहाँ पर सो जाओगे, कितना मजा आता है, कितना सुकून सा मिलता है। तो बस यहाँ पर वही चीज बोला गया कि ये जो थिंग ऑफ ब्यूटी है, ये भी हमें एक सुकून ही देता है, ये भी यहाँ से भी हमें आनंद ही मिलता है। ये thing of beauty also provides us peace and security. जो थिंग ऑफ ब्यूटी ये भी हमें शांति और सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं। We enjoy a sound sleep which is full of sweet dreams, health and peaceful breathing. ये हो जाएगा इसका आंसर। इसको आप लोग नोट कर लो, इसको आप लोग नोट कर लो। मतलब यहाँ पर ये बोला जा रहा है भाई कि यहाँ पर ये जो है ना, ये जो है ना आपका क्या, ये जो है आपका जैसे keep a bower quiet for us, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसका मतलब इस, इस यहाँ पर इसको जो रिफर किया गया है, किससे इसको रिफर किया गया है, पेड़ की छाया से। पेड़ की जो छाया होती है जिस प्रकार से हमें भाई शांति प्रदान करते हैं, बिल्कुल वैसे ही जो थिंग ऑफ ब्यूटी होते हैं ये भी हमें पीस और सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। आगे देखो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, अगला क्वेश्चन है कि how has Aunt Jennifer's created her tiger. मतलब आंट जेनिफर्स जो है वो अपने टाइगर को, मतलब एक कला है, आर्ट करते हैं, तो टाइगर को किस प्रकार से क्रिएट करते हैं ये आपको बताना है। या फिर ये क्वेश्चन आपका ऐसे पूछा जा सकता है कि where are about Jennifer's tigers and how does she secrete them. मतलब यहाँ पर जो आंट जेनिफर्स जो टाइगर क्रिएट करते हैं उसके बारे में यहाँ पर आपको बताना है। देखो क्या होगा इसका आंसर, इसका आंसर हो जाएगा कि Aunt Jennifer's tigers are her own creations, उन्होंने खुद उसको क्रिएट किया है, ठीक है। She works with wool and ivory needles, भाई जो ऊन होता है और जो सुई नहीं होता है ऊन से, उनका जो सुई होता है उससे उन्होंने क्या किया है, इस बाग को क्रिएट किया है। He has created them in the panel, इसको कहां पे क्रिएट किया है, पैनल पे, पैनल पे, ठीक है। They have all the traits that are found in the denizens of green forests, मतलब देखो क्या है कि उनमें वे सभी गुण हैं जो हरे भरे जंगलों के निवासियों में पाए जाते हैं। मतलब देखो एक जो जंगली जानवर जो होता है, जैसे मान लीजिए जंगल में जो बाघ होता है, तो जंगल में जो बाघ होता है वो किस प्रकार से फ्रीडम रहते हैं, क्या क्या मतलब उनको मिलता है, तो वही सब चीज इन्होंने इस कला में भी दिखाया है। जो उनका जो इन्होंने बाग बनाया है तो वे सारी चीज को इसमें दिखाए हैं। They are well built and well groomed, वे अच्छी तरह से निर्मित है और अच्छी, अच्छी तरह से तैयार है, मतलब एकदम अच्छी तरीके से तैयार है। They are well built and well groomed. They are, they are chivalric and full of confidence, और ये भाई क्या है, सुरवीर है और ये आत्मविश्वास से भरपूर है। देखो जो बाघ होता है वो पूरा जंगल का राजा होता है, तो बिल्कुल जंगल का राजा में जो क्वालिटी होता है बिल्कुल वही क्वालिटी यहाँ पर आंट जेनिफर्स ने इस आर्ट में भी दिखाया है। जो बाघ को बनाया है, बाघ में भी एकदम पूरा पूरी क्वालिटी है जो कि एक जंगल के टाइगर में होता है, जंगल के जानवर में होता है, ठीक है। ये हो जाएगा इसका आंसर, ये आपको लिखना नहीं है, ठीक है। देखो यहाँ पर जो डेनिजन्स है इसका मतलब होता है रेसिडेंट, और ये जो चिवलरिक है इसका मतलब होता है someone who belongs to high post. तो भाई यहाँ पर बाघ को बोला गया है, बाघ को क्या बोला गया है, चिवलरिक बोला गया है। इसका मतलब क्या होता है कि हाई पोस्ट पे है, बाघ पूरे जंगल का राजा होता है भाई, तो हाई पोस्ट ही तो मिलाना इसको, ठीक है। तो चलो ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर, इसको आप लोग नोट डाउन कर लो। आगे देखो अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देख लीजिए कि what will happen to the tigers of, यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट है, ये हो जाएगा आंट हो जाएगा, A U N T aunt, Aunt Jennifer when she is dead. मतलब यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो आंट जेनिफर्स ने ये जो टाइगर बनाया है, जब आंट जेनिफर्स मर जाएगी उस टाइम इस टाइगर का क्या होगा। तो इसमें बोला गया है कि अगर आंट जेनिफर्स मर भी जाती है तब भी ये टाइगर सर्वाइव करेंगे, तब भी ये टाइगर जिंदा रहेंगे।
देखो इसका आंसर है कि Aunt Jennifer's tigers are her own creation, she works with wool and ivory needles, she has created them in the panel. ये अभी मैंने आपको पढ़ाया, जो नया आपको ऐड करना है देखो, the tigers Aunt Jennifer has created will not die when she is dead. मतलब बोल रहा है कि वो कभी भी नहीं मरेगा, अगर वो मर भी जाती है तब भी। They will survive her, Aunt Jennifer will die but her creation will survive. Art always survives death. Art भाई हमेशा जिंदा रहता है, आर्ट हमेशा जिंदा रहता है। ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। आगे आ जाओ, अगला क्वेश्चन देखो क्या है। What impression do you from of Aunt Jennifer. आप आंटी जेनिफर के बारे में क्या सोचते हैं, क्या सोचते हैं? तो देखो इसका आंसर क्या होगा कि Aunt Jennifer is dominated by her husband. इनके जो हस्बैंड है ये इनको डोमिनेट करते थे, इनको सताते थे, ठीक है। She is always nervous and confused. जो आंट जेनिफर है ये हमेशा नर्वस और कंफ्यूज रहती थी। Aunt Jennifer is surrounded by heavy responsibilities of married life. ये जो यहाँ पर आंट जेनिफर है ये शादी के बंधन में पूरी तरीके से बंध गए थे, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज इनको बहुत सारा मिल गया था, बहुत सारा इनको बर्डन मिल गया था, इनका जो फ्रीडम है फ्रीडम छिन गया था, ठीक है। Aunt Jennifer's tigers are her own creations, जो अभी मैंने आपको बताया। She works with wool and ivory needles, she has created them in the panel, जो भाई अभी बताया गया वही सब चीज है, ठीक है। मतलब देखो, मतलब देखो अगर मैं आपको यहाँ पर बोलूं तो यहाँ से लेकर यहाँ तक हमने किस चीज को लिख दिया है, देखो अभी जो हमने पढ़ा ना, ये जो चीज हमने पढ़ा है इस चीज को कॉपी करके हमने क्या किया है यहाँ पर पेस्ट कर दिया, आप देख लो। Aunt Jennifer's tigers are her own creation, she works with wool and ivory needles, she has created them in the panel. The tigers Aunt Jennifer has created will not die when she is dead, they will survive her. Aunt Jennifer will die but her creation will survive. Art always survives death. देखो मैंने बोला ना भाई कुछ नहीं करा हमने, इस चीज को कॉपी करके यहां पर पेस्ट कर दिया, बस दो लाइन यहां पर हमने खुद से लिख दिया। ऐसे ही होता है आंसर, ठीक है, ऐसे ही आंसर होता है। कोई नहीं, चलो आप समझ गए। आगे देखो, अब देखो यहां पर जो माय मदर एट 66 वाला जो आपका चैप्टर है, मतलब इतना सारा क्वेश्चंस मैं आपको बता रहा हूं, इतना सारा क्वेश्चंस बताऊंगा और हर एक क्वेश्चंस का भाई आप एक ही आंसर लिखना, हर एक क्वेश्चंस का आप एक ही आंसर लिखना। बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर आप जो आंसर लिखा रहे हैं थोड़ा बड़ा हो जा रहा है। भाई आप एक बात समझो, अगर आपको बड़ा नहीं लिखना है तो आप दो चार लाइन काट भी सकते हो, दो चार लाइन आप काट सकते हो। मैं हमेशा जो बता रहा हूं आपको जो मेन चीज है भाई, आप इतना सारा क्वेश्चंस को अगर आप एक ही में, मतलब एक ही आंसर में अगर आप करोगे तो थोड़ा सा तो आपको करना पड़ेगा, और फिर आप बाद में थोड़ा बहुत काट छांट करो। क्वेश्चन क्या क्या है देखो, क्या है कि where is the poet going and who is with her, ये क्वेश्चन नहीं आएगा, ये एकदम छोटा है। आगे क्या है कि what is the kind of pain and ache that the poet feels, why was the mother been compared to the late winter's moon, यहां पर मां का तुलना लेट विंटर्स मून से किया गया है। What do the parting words of the poet and her smile signify, Why are the young trees described as sprinting? Why has the poet but in the image of the merry children spilling out of their homes? What do the parting words see you soon amma of the poetess and her smile signify? भाई कितनी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाए और आप इसको याद रखोगे, ये माय मदर 66 का है, कैसे कैसे आप याद रखोगे? तो जहां पर भी आपको पेन और एच मिलेगा आप जान जाना कि माय मदर 66 का क्वेश्चन है। जहां पर भी आपको मदर मिल जाए या फिर लेट विंटर्स मून मिल जाए तो आप जान जाना ये माय मदर 66 का क्वेश्चन है। जहां पर भी आपको पार्टिंग वर्ड्स देखने को मिल जाए आप जान जाना माय मदर 66 का है। यंग ट्रीज स्प्रिंटिंग ये सब मिल जाए तब भी माय मदर 66। यहां पर देखो मेरी चिल्ड्रन मिल जाए तब भी माय मदर 66। आपको यहां पर सी यू सून अम्मा मिल जाए या फिर पार्टिंग वर्ड्स मिल जाए तब भी माय मदर 66। तो ऐसे तो आप पहचान लोगे। इसका देखो आंसर क्या है, इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है, मैंने बहुत ही छोटा कर दिया है। अब देखो कि the poetess is driving from her parents home to the Cochin airport. जो पोएटेस है, जो कमला दास है, वो अपने पेरेंट्स के होम से कोचिन एयरपोर्ट जा रही है। Her mother is sitting beside her, माँ उनके बगल में बैठी हुई है। The poetess mother is 66 years old, माँ जो है वो 66 साल की है। शी इज वेरी वीक, वह बहुत ही कमजोर है। Her face is colourless like the face of a dead body, उनका जो चेहरा है कलरलेस हो गया है, जैसा लग रहा है कि एक लाश का चेहरा है। So Kamala Das has been compare to mother as late winter's moon. तो यहाँ पर कमला दास ने क्या किया है, माँ का जो तुलना किया है लेट विंटर्स मून के रूप में क्या है। अब देखो भाई, अगर किन्हीं को लगता है कि नहीं सर हमें छोटा आंसर लिखना है, तो आप एक चीज गौर करो, एक क्वेश्चन आपको दिया गया है क्वेश्चन नंबर 3, क्या है कि why has the mother been compare to the late winter's moon. तो लेट विंटर्स मून बोलेगा तो अगर आप इतना भी लिखोगे तो आपका आंसर हो गया, अगर आप इतना भी लिख दोगे तो आपका आंसर हो गया, ठीक है। लेकिन भाई देखो आपको मिलेगा 5 नंबर, आपको मिलेगा 5 नंबर, तो आपको थोड़ा बड़ा लिखना पड़ेगा, थोड़ा बड़ा लिखना पड़ेगा, इस बात को आप देखो। इसके बाद आगे देखो, इसके बाद आगे क्या है कि the poet has a fear in her heart that her mother may die soon, this fear gives her pain and age. मतलब ये सोच रहे हैं, कमला दास सोच रहे हैं कि माँ बहुत ही जल्द मर जाएगी, बूढ़ी हो गई है, जिससे इनको दुख होता है, दर्द होता है, तकलीफ होता है। अब एक चीज आप गौर करो, यहाँ पर एक क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ाया है पेन एंड एज वाला, देखो पेन एंड एज वाला, अगर ये क्वेश्चन मान के चलो आता है कि what is the kind of pain and ache that the poet feels, आप क्या करो, यहां से लेकर, यहां से लेकर आप यहां तक लिख दो, बस आपका आंसर हो गया, ठीक है। यहां से लेकर आप यहां तक लिख दो, आप आंसर यहां तक आपका आंसर हो जाएगा। अगर आप थोड़ा बढ़ा के लिखोगे भाई अच्छी बात है, लिख देना, लिख देना, लेकिन यहां से यहां तक आपका आंसर हो गया। इसके बाद आगे देखो, she looks out of window and finds that the happy children and coming out of their homes and young trees. मतलब जब ये खिड़की के बाहर देखते हैं तो ये हैप्पी चिल्ड्रंस को देखते हैं, ठीक है, happy childrens are coming out of their homes, जो घर से बाहर मतलब निकल रहे हैं, और ये यंग ट्रीज को देखते हैं। ये जो हैप्पी चिल्ड्रन है और ये जो यंग ट्रीज है, ये क्या सिंबलाइज कर रहा है, तो ये सिंबल है यूथ और एनर्जी का। Youth and energy are a past of her mother, लेकिन माँ के पास ना तो यूथ है ना ही एनर्जी है। She is now moving toward death, माँ जो है मौत की ओर बढ़ रही है।
The poetess has a fear in her heart that her old mother may die soon and she may not be able to see her mother again. She says, see you soon, Amma, and smiles again and again. Her words and smile give a hope and positive energy to her mother. फिर यहाँ पर जो कमला दास इनको मतलब पता है कि माँ ज़्यादा दिन तक बचेगी नहीं, तो ये बोलते कि she says see you soon अम्मा, कि माँ जल्द ही मुलाकात होगी, और फिर अपने चेहरे पर स्माइल लाते हैं, फिर स्माइल लाते हैं, स्माइल इसलिए लाते हैं ताकि दो बात है, एक तो अपने जो फेयर जो फेयर है उनको कवर अप कर रहे हैं, अपने डर को छुपा रहे हैं, और दूसरा है ताकि माँ को एक होप मिले, एक आशा मिले और एक पॉजिटिव एनर्जी मिले, इसीलिए। तो देखो भाई ये हो गया इस क्वेश्चन का आंसर। आप क्या करो, देखो कोई सा भी क्वेश्चन आए, इतना में से कोई सा भी क्वेश्चन आए, सात में से कोई सा भी क्वेश्चन पूछा जाए, बस आप चिपका डालो उसको, कर लोगे, दिक्कत नहीं है। आगे आ जाओ, आगे आ जाओ, आगे देखो यहाँ पर कितना सारा क्वेश्चन सब देख पा रहे हो, देख लो, ये क्वेश्चन, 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 सारा का आंसर आपका एक ही होगा, सारा का आंसर आपका एक ही होगा। ये आपका कीपिंग क्वाइट चैप्टर का है, ठीक है, कीपिंग क्वाइट चैप्टर का है। पहले क्वेश्चन क्या क्या है देख लो कि what will counting up to twelve and keeping still help us achieve. Do you think the poet advocates total inactivity and death? What is the sadness that the poet refers to in the poem? What symbol from nature does the poet invoke to say that there can be life under क्या है apparent stillness? What does the, does the title of the poem suggest to you? What do you think the poem is about? Why does one feels sudden strangers on counting to 12 and keeping quiet? Why does the poet ask us to keep still? भाई कितने तरीके से क्वेश्चन पूछे जाए कोई मतलब नहीं है, कोई मतलब नहीं है, कुछ भी पूछ लो कोई दिक्कत नहीं है, हमको आता है लिखना। अब आप पहचानोगे कैसे कि ये कीपिंग क्वाइट चैप्टर का है, तो देखो भाई यहाँ पर आपको मिल रहा है कीपिंग, या फिर यहाँ पर देखो twelve counting up to twelve ये भी अगर मिल जाए तब भी आप जान जाओगे। तो कीपिंग मिल रहा है मतलब कीपिंग क्वाइट चैप्टर का है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं इसको बोलूं तो देखो यहाँ पर दो वर्ड है, एक है एडवोकेट्स, एडवोकेट्स क्या है, इनएक्टिविटी एंड डेथ, ये दो चीज आप देख लो, इनएक्टिविटी एंड डेथ अगर लिखा रहे तब भी आप जान जाना ये कीपिंग क्वाइट चैप्टर का है। फिर आप आगे देखो, आगे देखो यहाँ पर देखो सैडनेस को जो रिफर किया गया है, सैडनेस को जो रिफर किया गया है ये भी इस चैप्टर में ही किया गया है। उसके बाद देखो ये जो स्टिलनेस है ये भी हमारा इसी चैप्टर में आएगा। आगे देखो, आगे देखो यहाँ पर टाइटल, इस चैप्टर के लिए टाइटल पूछा गया है, ये एक अलग क्वेश्चन हो गया, छोड़ो इसको। फिर आप देखो यहाँ पर, देखो यहाँ पर फिर आपको मिलेगा, देखो क्या है ना, यहाँ पर देखो कीपिंग क्वाइट, देखो कीपिंग क्वाइट साफ साफ लिख ही दिया है, मतलब ये भी हमारा कीपिंग क्वाइट चैप्टर का है। यहाँ पर देखो keep still, keep keeping quiet में ही आ रहा है, कीप भी आ रहा है। तो इस प्रकार से हम लोग पहचान लेंगे कि हमारा कौन वाला क्वेश्चन है और किस चैप्टर का है। तो सारे क्वेश्चन हमारे कीपिंग क्वाइट चैप्टर के है। देखो इसके लिए आपको यहाँ पर लिख देना है, देखो मैंने लिखा हुआ है, ज्यादा नहीं है, छह सात लाइन आपको लिखना है बस।
In this poem, the poet counting up to 12 and keeping still will help us to start our activities in a nice way. बोल रहे हैं यहाँ पे पोएट कि क्या करो भाई, एक से लेकर बारह तक गिनता हूं मैं, एकदम शांत रहो, शांत रहो। इससे क्या होगा, जो हमारी एक्टिविटी है वो एक अच्छे वे में जाएंगे, एक नाइस वे में जाएंगे। Counting up to 12 will bring us the peace of mind. जैसे बारह तक गिनना, उसके बाद जैसे शांत रहना, हमारे माइंड को क्या करते हैं, शांति देते हैं, peace of mind. The poet does not advocates total inactivity and death. जो पोएट है ये कभी भी टोटल इनएक्टिविटी और डेथ का कभी भी समर्थन, कभी भी एडवोकेट नहीं करते हैं। He only wants us to keep quiet for a few seconds and suspend all our activities for a few seconds. मतलब यहाँ पर कभी डेथ के बारे में, इनएक्टिविटी के बारे में कुछ भी नहीं बोल रहे हैं, बल्कि ये बोल रहे हैं कि क्या करो, he only wants us to, ये क्या चाह रहे हैं, keep quiet for a few second, एकदम कुछ सेकंड के लिए चुप रहो और कुछ सेकंड के लिए अपने सारे एक्टिविटीज को सस्पेंड कर दो, साइड कर दो। In this way, in this way we can introspect ourselves and restart our activities with fresh energy and zeal. फिर क्या करो, सब कुछ छोड़ दो, शांत हो जाओ और अपने आप को देखो, अपने आप के बारे में सोचो, अपना निरीक्षण करो, यानी आत्मनिरीक्षण करो, खुद के बारे में सोचो। इससे क्या होगा, आपका जो भी एक्टिविटी है आप उस एक्टिविटी को आप बहुत ही फ्रेश एनर्जी के साथ और एक उत्साह के साथ करोगे, फ्रेश एनर्जी के साथ और उत्साह के साथ करोगे। इसके बाद देखो क्या है, इसके बाद है when people don't introspect themselves they fail to understand themselves then sadness arises. देखो बोल रहा है कि अगर कोई भी व्यक्ति अपने आप को नहीं समझ, नहीं समझ पा रहा है, अपने आप को समझने में असफल है, तो यहां से क्या होगा, सैडनेस अराइजेज होगा। एक क्वेश्चन है देखो आपका, एक क्वेश्चन है देखो आपका यहाँ पे, कौन वाला, सैडनेस वाला। देखो सैडनेस वाला क्वेश्चन था ना, ये वाला क्वेश्चन देखो, अगर मान के चलो ये वाला क्वेश्चन देता है, अगर ये वाला क्वेश्चन देता है सैडनेस वाला, ठीक है, तो सैडनेस वाला देगा तो आप क्या करोगे, सैडनेस वाला अगर देगा ना तो आप यहां से लेकर, आप यहां से लेकर, आप यहां से लेकर क्या करना, यहां तक लिख देना। देखो आपका सैडनेस वाला आंसर हो जाएगा। देखो आपको इतना बड़ा लिखने का जरूरत नहीं है, आपको इतना बड़ा लिखने का जरूरत नहीं है। फिर आप आगे देखो ना भाई, अगर आपको मान के चलो अगर ये बोला जाता, ये वाला क्वेश्चन बोला जाता कि do you think the poet advocates total inactivity and death, तो आप क्या करता है, आप क्या करते हैं यहाँ पे, यहां से लेकर आप यहां तक लिख देते, यहां तक लिख देते, क्योंकि देखो यहां पर एडवोकेट्स, इनएक्टिविटी, डेथ सब आपका यहां पर आ जा रहा है, तो मतलब यहां से आप यहां तक लिख देते तो आपका आंसर हो जाता। तो वही चीजें मैंने यहाँ पर हर एक चीज को यहाँ पर इस टाइप में बताया है कि आपको सारा आंसर यहाँ से मिल जाएगा, और अगर आप पूरा लिखोगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, तब भी आपको फुल नंबर मिलेगा। और, और मैं आपको हमेशा बोल रहा हूँ भाई, आप दो चार लाइन क्या करो, काट के लिखो, जो काम का नहीं है उसको आप छोड़ सकते हो, जो काम का नहीं है उसको आप छोड़ सकते हो। तो यहाँ तक मैंने आपको समझा दिया, यहाँ तक आप लोग समझ गए। आगे हम लोग चलें, थोड़ा सा आगे चलें, ये हो गया। The poet wants that people should overcome his sadness by introspecting themselves. यहां पर पोएट बोल रहे हैं कि अगर उदासी से अगर हमें बाहर आना है तो हम लोग क्या करेंगे, अपने आप का निरीक्षण करेंगे।
When we keep quiet for some time and suspend all our activities for some time, we feel a sort of strangeness. मतलब हमें एक अच्छा फील होगा, एक अजीब लगेगा। The reason is that we are always surrounded by the noise of machines etc. When there is no sound we feel a sort of strangeness, यानी विचित्र। बात समझो भाई, मतलब आप यहाँ पर बोला जा रहा है कि कुछ सेकंड के लिए पूरा दुनिया अगर शांत हो जाए, कुछ भी काम ना हो, सब चुपचाप हो जाए, तो कैसा लगेगा? आपको यहाँ पर विचित्र लगेगा, अजीब सा लगेगा, वही चीज बोला गया है। Keeping quiet protect our environment, ये क्या करता है? हमारे एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट करता है। The different types of wars mentioned in the poem are green wars, wars with gas, wars with fire. ये सब चीज के बारे में यहाँ पर डिस्कशन किया गया है। विदाउट नेचर, नेचर के बिना it is impossible to live even a single moment. The poet takes an example of earth to prove that there can be life under apparent stillness. मतलब क्या बोल रहा है कि नेचर के बिना कुछ भी संभव नहीं है, एक सिंगल मोमेंट भी नेचर के बिना नहीं होगा। और पृथ्वी जो है यहाँ पर ये एकदम चुपचाप खड़ी रहकर काम कर रही है। The earth never gets inactive, पृथ्वी कभी भी इनएक्टिव नहीं होती है, हमेशा ही एक्टिव रहती है। It works silently and maintains the balance in nature. ठीक है भाई, ये चीज हो गया। अब मैं आपको एक चीज बोलूंगा, देखो यहाँ पर जितने सारे क्वेश्चंस हैं, यहाँ पर आपको जितने सारे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, आप क्या करना, हर एक क्वेश्चन का आंसर लिखने के लिए आप देखो, आप क्या करना, आप करना यहाँ पे, आप यहां तक लिखना, बस आप यहां तक लिखना, यहां तक लिखना, मतलब यहां से लेकर, यहां से लेकर ये सब आप लिख देना, उसके बाद आप यहां तक लिखना। और कभी अगर वार्स वगैरह बोलेगा तो आप नीचे आना, नहीं तो आपको नीचे आने का जरूरत नहीं है, ये नीचे सब आपको लिखने का जरूरत नहीं है। अगर कभी भी वार्स के बारे में बोला जाए, अर्थ के बारे में बोला जाए, देखो यहाँ पर अर्थ है ना, अर्थ का जिक्र हुआ है, देखो कहाँ पे है, अर्थ का जिक्र हुआ है, नेचर का जिक्र हुआ है, तो नेचर अर्थ से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आप नीचे वाला लिखना, नहीं तो बस आप यहां तक लिख देना, ये जो स्ट्रेंजनेस है यहां तक आप लिख देना, कहां से, यहां से, शुरू से, शुरू से, मतलब यहां से लेकर आप यहां तक लिख देना, बस आपका यही काम रहेगा और आपको यही करना है। बात क्लियर, सब कुछ आपको समझ में आ गया भाई। इससे बाहर आपका पोएट्री सेक्शन में कुछ भी नहीं जाएगा, बस इतना कर लो, काफी है आपके लिए। ठीक है, तो चलिए हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।